Hello friends, welcome back to my channel. बड़े बुजुर्गों द्वारा बताए गए ध्यान रखने योग्य ज़रूरी बातें। नंबर एक, अगर आप रोज़ाना बासी मुंह गुनगुने पानी का सेवन करते हैं तो इससे आपके शरीर में लार एंटीऑक्सीडेंट के तौर पर कार्य करती है। इससे शरीर डिटॉक्स होता है। नंबर दो, उल्टी को रोकने के लिए सौंफ के पानी का कुल्ला करें, उल्टी आना रुक जाएगी। नंबर तीन, सिर दर्द की समस्या से छुटकारा पाने के लिए रात को सोने से पहले दो लौंग चबाकर गुनगुना पानी पी लें, थोड़ी देर में ही आराम मिल जाएगा। नंबर चार, कच्चे दूध में चीनी मिलाकर चेहरे पर मसाज करने से चेहरे पर चमक आती है। यह एक नेचुरल मॉइस्चराइज़र है। नंबर पाँच, गर्मियों में प्याज का सेवन करना चाहिए, यह हमें लू लगने से बचाती है। नंबर छः, रात को लौंग का सेवन करने से पेट संबंधी समस्या जैसे कब्ज, एसिडिटी से निजात मिलता है। इसके साथ ही आपका पाचन तंत्र ठीक ढंग से काम करेगा। नंबर सात, इसबगोल का छिलका पानी में शामिल कर, करके पीने से दिल को ताकत मिलती है। नंबर आठ, अरबी लोग नाक के अंदर तेल क्यों लगाते हैं? क्योंकि नाक में तेल लगाने से चेहरे की सुंदरता बढ़ती है और बुढ़ापा जल्दी नहीं आता है। नंबर नौ, दूध में काला जीरा डालकर खाने से जख्म जल्दी भर जाते हैं। नंबर दस, जामुन के बीज को बारीक पीसकर दही के साथ लेना कैंसर और पथरी में बहुत लाभदायक होता है। नंबर ग्यारह, एक कप दही में दो चम्मच नारियल तेल और दो चम्मच एलोवेरा जेल मिलाकर एक घंटे के लिए बालों में लगा लें। ऐसा हफ्ते में एक बार करें। ऐसा करने से बाल सिल्की और मजबूत होते हैं और बहुत तेज़ी से बढ़ते हैं। नंबर बारह, जो खीरा रो, रोज़ाना खाता है ऐसे बंदे को सांस की बीमारी नहीं होती। नंबर तेरह, जिन औरतों की स्किन खुश्क और रूखी हो वह नाशपाती खाया करें। नंबर चौदह, एक दिन में चार से पाँच काजू का सेवन किया जा सकता है। अगर आप इससे ज़्यादा काजू का सेवन करते हैं तो आपको फ़ायदे की जगह नुकसान हो सकता है। नंबर पंद्रह, गर्म पानी में एलोवेरा मिलाकर उसकी भाप लेने से चेहरे के पिंपल्स ठीक हो जाते हैं। नंबर सोलह, छोटी सी दिखने वाली लौंग कई गुणों से भरपूर है। इसमें anti bacterial, vitamin E, vitamin C जैसे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो आपको कई बीमारियों से बचाते हैं। नंबर सत्रह, वैसे तो लोग लौंग का सेवन किसी भी समय किया जा सकता है, लेकिन अगर सोने से पहले सिर्फ एक लौंग का सेवन करें तो इससे आपको दोगुना फ़ायदा मिलता है। नंबर अठारह, ज़्यादा खीर खाने वाले लोगों को सांस की बीमारी नहीं होती है।
नंबर उन्नीस, शुगर के मरीज के व्यक्ति को करेले खाना बहुत फ़ायदेमंद होता है। नंबर बीस, अदरक के टुकड़ों पर सेंधा नमक लगाकर धीरे धीरे चूसने से आवाज़ खुलकर आता है। नंबर इक्कीस, अगर आपके दस्त बंद नहीं हो रहे हैं तो अदरक का रस दो चम्मच गर्म करके नाभि के आसपास लगाएं। रस में रुई भिगोकर नाभि पर रख दें, दस्त बंद हो जाएंगे। नंबर बाईस, नींद न आने की वजह से परेशान हैं तो भीगे हुए अखरोट का सेवन करें, क्योंकि अखरोट में मेलानिन नामक तत्व होते हैं जिससे नींद अच्छी आती है। नंबर तेईस, एक शोध के मुताबिक पपीता में भरपूर मात्रा में विटामिन पाए जाते हैं। इनको खाने से लंबाई बढ़ाने के साथ साथ रोग प्रतिरोधक क्षमता भी बढ़ती है। नंबर चौबीस, किसी का एहसान कितना भी छोटा हो उसे कभी नहीं भूलना चाहिए और अपना एहसान कितना भी बड़ा हो कभी उसे जताना नहीं चाहिए। नंबर पच्चीस, एक चम्मच दही में चुटकी भर कॉफ़ी मिलाकर चेहरे पर मसाज करने से भी चेहरे का रंग साफ और गोरा होता है। नंबर छब्बीस, अगर खाना खाने के बाद एसिडिटी और हार्ट बर्न की समस्या है तो अदरक के पानी का सेवन करें। यह बॉडी में जाकर एसिड की मात्रा को कंट्रोल करता है, इसलिए खाना खाने के 10 मिनट बाद एक कप अदरक का जूस पिएं। नंबर सत्ताईस, यदि आपको काम करने के दौरान नींद आने लगे तो या सुस्ती महसूस हो रही है तो अदरक वाला पानी पिएं, इससे आपको आराम मिलेगा। नंबर अट्ठाईस, सुबह उठकर आंखों पर पानी के छींटे मारने से आंखों की रोशनी तेज होती है। नंबर उनतीस, जिन बच्चों की लंबाई कम होती है या लंबाई नहीं बढ़ रही है तो उन्हें रोज़ाना पपीता ज़रूर खाना चाहिए, इससे लंबाई में बढ़ोतरी होती है। नंबर तीस, यदि पेशाब में ज़्यादा पीलापन आने लगे तो नींबू वाला पानी पीना शुरू कर दें। नंबर छत्तीस, अगर आपकी इम्यूनिटी कमज़ोर है तो आप बहुत जल्दी मौसमी बीमार बीमारियों के शिकार हो जाते हैं, साथ ही सर्दी खांसी से परेशान रहते हैं तो आपको अदरक का सेवन ज़रूर करना चाहिए। नंबर सैंतीस, रात को सोने से पहले दो इलायची अच्छे से चबाकर एक गिलास गुनगुना पानी पी ले, इससे बाल झड़ने और नींद न आने की समस्या दूर होती है। इलायची से बालों को पोषण मिलता है। नंबर अड़तीस, बच्चों के लिए केला एक ऐसा फल है जिसके सेवन से आप बच्चों का वजन बढ़ा सकते हैं। नंबर उनचालीस, बच्चा अंदर से मजबूत बने और बीमारियों से बचे रहे तो आप एक दिन उसे दूध के साथ ड्राई फ्रूट्स पाउडर ज़रूर दें। नंबर चालीस, घर की रसोई में चप्पल जूते लेकर ना जाएं। नंबर इकतालीस, यदि आप कमर दर्द की समस्या से परेशान है तो रोज़ाना दोपहर को थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर पानी के साथ लेने से दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। नंबर बयालीस, अगर सीने में दर्द है तो अजवाइन की धुनी लें, इससे दर्द में आराम मिलेगा।
नंबर तैंतालीस, काजू का सेवन करने से दिमाग और नज़र दोनों तेज होते हैं। नंबर चौवालीस, यदि आप कमर दर्द की समस्या से परेशान हैं तो रोज़ाना सुबह दोपहर थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर पानी के साथ लेने से दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। नंबर पैंतालीस, आप अपने बच्चों को बाहर खेलने के लिए भेजें, क्योंकि दोस्तों के साथ खेलकर उनमें उनमें टीम वर्क और खेल की भावना का विकास होता है। वीडियो में बताई गई जानकारी सामान्य जानकारी पर आधारित है। किसी भी बीमारी से पीड़ित होने पर अपने डॉक्टर से सलाह लेकर ही नियम अपनाएं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में बस इतना ही। आज की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दें और साथ ही अपनी फैमिली फ्रेंड्स में भी शेयर करें। ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो डालूं उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुंचे। आप और आपका परिवार हमेशा स्वस्थ रहे। धन्यवाद। Thanks for watching.